नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे हैं VIP News Today. इस वक्त VIP News Today का जो VIP SHOW है उसका सेकंड एपिसोड आज है और हमने आपको बताया कि अब इस चैनल पर चैलेंजिंग वीडियो आनी शुरू हो चुकी हैं। पहला एपिसोड आप लोग देख चुके होंगे कि एक मिनट में किस तरह से 20 गोलगप्पे का challenge कल कंप्लीट किया गया और एक मिनट के अंदर आ, बर्गर का भी challenge जो है कंप्लीट किया गया है। तो आज का जो challenge है बड़ा रोमांचक challenge होने वाला है। क्या नाम है सर आपका?
अनिल वाल्मीकि फ्रॉम मुजफ्फरपुर बिहार।
तो ये बताइए आज आपके साथ जो challenge होने वाला है तो कैसा आपको लग रहा है?
मतलब क्या लगेगा? जवाब देंगे जो भी challenge हो।
आज जो इनके साथ में challenge है इनसे हम कुछ सवाल करेंगे। अगर ये सही जवाब देते हैं तो एक सवाल का इनको मिलेगा सौ रुपये इनाम। जितने हम इनसे सवाल पूछते जाएंगे अगर ये सही जवाब देते हैं तो ये सौ रुपये जीतते जाएंगे। तो कैसा लग रहा है आज आपको हमारे चैनल पे आकर के, थोड़ा बताइए हमारे दर्शकों को।
बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, अ, सबसे पहला सवाल हमारा आपसे ये है कि जो भारतीय संविधान है उसको किसके द्वारा और कितने समय में लिखा गया?
भारतीय संविधान बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया था और उसमें समय लगा था दो साल ग्यारह महीना अठारह दिन का।
ये आपको लगता है आपका सवाल सही है?
जवाब सही है मेरा।
जवाब सही है आपका?
बिल्कुल।
तो इसको जवाब को इनका लॉक कर दिया जाए। तो आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि आपका जवाब सही है?
बिल्कुल सही है।
इनका जवाब बिल्कुल सही है और ये सौ रुपये का इनाम अब तक जीत चुके हैं, आप लोगों ने देखा। दूसरा सवाल हमारा आपसे ये है कि भारत की प्रथम शिक्षक महिला कौन थी?
भारत की प्रथम शिक्षक महिला सावित्रीबाई फूले।
ये भी जवाब आपका सही है?
बिल्कुल।
ये तो कोई जवाब जो है गलत दे ही नहीं रहे हैं। लगातार जो है दूसरा सवाल इनसे किया गया उसका जवाब भी इन्होंने बिल्कुल सही दिया है और ये अब तक जीत चुके हैं दो सौ रुपये। दो सौ रुपये आप जीत चुके हैं, कैसा लग रहा है?
तो बहुत अच्छा लग रहा है। और पूछिए और जवाब देंगे, जो जानेंगे जवाब देंगे।
जो नहीं पता होगा?
तो नहीं पता होगा तो तो उसको क्विट करेंगे।
हम्म। अच्छा, अगला सवाल हमारा आपसे ये है कि भारत का मिसाइल मैन किसको कहा जाता है?
भारत के मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम साहब को ही बोला जाता है।
कैसे?
इसलिए कि मिसाइल का जो श्रेय है एपीजे अब्दुल कलाम से ही आया है।
आपको पता है कि ये जवाब आपका सही है या गलत?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कमांड है हमारा।
तो ये भी इनका जवाब सही है। तो लगातार तीसरा सवाल का जो इन्होंने जवाब दिया है, ये तीसरा सवाल भी का जवाब जो है ये जीत चुके हैं। अब तक तीन सवालों के जवाब दे करके तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये आप जीत चुके हैं।
जी।
कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा फीलिंग हो रहा है।
अभी हम चौथा सवाल आपसे पूछेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि आज हमारे जो दर्शक हैं, ये सेकंड एपिसोड है VIP SHOW जो चैनल के माध्यम से चल रहा है, उसका पहला एपिसोड हमने लॉन्च किया था, वो आपने देखा?
उसमें गोलगप्पे और बर्गर का challenge था।
हमने तो नहीं देखा है, लेकिन देख देख लेंगे।
हम्म। लेकिन देखेंगे। लोगों ने देखा है।
हाँ लोगों ने देखे होंगे।
अपना वाला जो वीडियो आपका बन रहा है उसको ज़रूर देखेंगे।
हाँ वो देखेंगे।
तो अगला सवाल हमारा आपसे ये है कि एक अप्रैल 1935 को भारत में किसके द्वारा क्या हुआ था?
एक अप्रैल 1935 को आरबीआई का स्थापना हुआ था।
हम्म।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखी गई पुस्तक द प्रॉब्लम ऑफ़ रुपीज़ उसी के आधार पे आरबीआई का स्थापना हुआ था एक अप्रैल 1935 को।
हम्म। जवाब सही है।
बिल्कुल सही है।
एक अप्रैल 1935 को डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई थी द प्रॉब्लम ऑफ़ रूपी, उसको आधार मानकर एक अप्रैल 1935 को भारत में आरबीआई की स्थापना हुई थी। ये जवाब इनका बिल्कुल सही है। इस सवाल का जवाब देकर के भी आप जीत चुके हैं अब तक चार सौ रुपये। कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
और पूछते रहें।
हाँ पूछते रहिए, जहाँ तक जानेंगे जवाब देंगे।
तो ये तो सवालों के जवाब जो है देते जाएँगे और ये बिल्कुल राइट जवाब दे रहे हैं। अच्छा कितना पढ़े लिखे हैं आप?
मैं तो मैट्रिक पास किया, उसके बाद इंटर में एडमिशन लिया। इंटर का मतलब समझिए इंटर कंप्लीट।
तो इतनी जानकारी आपको कैसे है?
हम अपना बाकी का टाइम जीके पे ज़्यादा ध्यान देते हैं।
लोकतंत्र की भारत में स्थापना कब हुई थी?
लोकतंत्र की स्थापना भारत में 26 जनवरी 1950 को हुआ था और इसका शुरुआत 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से इस पे कामकाज शुरू हो गया था।
छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को।
हाँ।
तो इन्होंने हमारे सारे सवालों के जवाब बिल्कुल सही दिए हैं। आप लोग भी बताइएगा जो सवाल इनसे किए गए हैं क्या वो जवाब इनके सही हैं, तो कमेंट करके बताइएगा कि किस सवाल का जवाब क्या है। अगर इन्होंने सही दिया है तो कमेंट करके आप लोगों को हमें बताना है। हम आपके सारे कमेंट पढ़ते हैं और रिप्लाई भी करते हैं, आप ये बात भली भांति जानते हैं। तो इस वक्त आप हमारे सारे सवालों के जवाब जो दिए हैं आपने, आप अब तक जीत चुके हैं पाँच सवालों के जवाब दे करके पाँच सौ रुपये। अब आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। आपको और कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। हम हम जो जानते हैं जवाब हम दे सकते हैं, कहीं भी दे सकते हैं।
सारे सवालों के जवाब आपके पास हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। सारे का नहीं, जो नहीं जानते हैं वो तो नहीं ही होगा, जो जान रहे हैं उसका देंगे।
तो ये थे हमारे अनिल वाल्मीकि जी बिहार से, और इन्होंने हमारे सारे सवालों के आज जवाब दिए हैं हमारे चैनल पे आकर के। और आप लोगों ने देखा कि किस तरह से ये सवालों के जवाब देते गए और इनाम जीतते गए हैं। अभी इनको सवालों के जवाब देने के बदले जो इनाम मिला है वो भी इनको इनाम दिया जाएगा। और आप लोग हमारे साथ बने रहिए निरंतर। अगला एपिसोड कहाँ होगा, किसके साथ होगा, क्या सवाल होंगे, क्या सवाल हमको पूछना चाहिए, वो कमेंट करके आप बताइए। और जो इन्होंने जवाब दिए हैं वो सही हैं या गलत है, और जो सवाल पूछे गए हैं उनके जवाब भी आप कमेंट करके हमको बताइएगा। इसी शब्दों के साथ नेक्स्ट टाइम कहीं ना कहीं हम लोग आपको मिलेंगे ज़रूर। धन्यवाद। आप लोग देखते रहिए VIP News Today. धन्यवाद।